आज भी लगभग 2000 से ज़्यादा जो शराब के ठेके खोलने के लिए या अड्डे खोलने के लिए लाइसेंस दिए गए हैं, अभी जो लेटेस्ट हमारे पास जानकारी है कि इसमें 80 परसेंट उन क्षेत्रों में लाइसेंस दिए गए हैं जो रिहायशी क्षेत्र हैं या मास्टर प्लान का वॉयलेशन करके उनको लाइसेंस दिए गए हैं, उन क्षेत्रों में शराब के ठेके नहीं खोले जा सकते हैं। और 213 स्थानों पर जो अभी हाल ही में नई शराब के दुकानें जो खोली गई हैं, ये रिहायशी क्षेत्रों में हैं और मास्टर प्लान का वॉयलेशन करके खोली गई हैं। मैं आज अध्यक्ष जी की उपस्थिति में और आप सभी के माध्यम से मैंने दिल्ली के तीनों म्युनिसिपल कमिश्नर से और अपने तीनों मेयर से यह आग्रह किया है कि मास्टर प्लान का वॉयलेशन करके रिहायशी क्षेत्रों में अरविंद केजरीवाल की सरकार ने जो शराब के ठेके खोले हैं, उनको तुरंत उनको सील किया जाए और इसके लिए जो अधिकारी जिम्मेवार हैं, उनके खिलाफ एफआईआर कराई जाए। ये बात भी मैंने दिल्ली के तीनों मेयर से और दिल्ली के तीनों म्युनिसिपल कमिश्नर कमिश्नर्स के साथ इस बात को लेकर चर्चा की है और मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे मेयर्स, हमारे म्युनिसिपल कमिश्नर्स जैसे पहले उन्होंने 50 शराब के ठेकों को बंद किया या सील किया है, अभी 2013 शराब के ठेकों की जो और लिस्ट आई है कि इनको रिहायशी क्षेत्र में खोला गया है, मास्टर प्लान का वॉयलेशन करके खोला गया है, इन पर भी म्युनिसिपल कमिश्नर्स कार्रवाई करेंगे।